हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज के इस वीडियो में जो है मैं आप सभी को ये बताने वाला हूँ कि ऑटो अपग्रेड क्या होता है। IRCTC पर हम जब अपना टिकट बुक करते हैं तो वहाँ पे जो है एक ऑटो अपग्रेड वाला ऑप्शन आता है। इस वीडियो में जो है हम इसी के बारे में जानेंगे कि ऐसा होता क्यों है और ऐसा कैसे होता है। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर मान के चलिए आप एक टिकट बुक कर रहे हैं और आपने जो है स्लीपर बोगी में, जिसको एस वन एस टू वाली जो बोगी रहती है, उसमें जो है आपने एक टिकट बुक किया और आपको लास्ट में जो है पता चलता है जब आपका चार्ट प्रिपेयर्ड हो जाता है, मतलब जब ट्रेन आने वाली रहती है उससे 24 घंटा पहले जो है आपको ये पता चलता है कि हमने जो है अपना टिकट स्लीपर में बुक किया था, एस वन एस टू में जो है हमारा टिकट बुक था, लेकिन हमारी जो सीट है वो मिली कहाँ पे है, AC में जो है कन्वर्ट हो चुकी है। हमारा जो सीट है वो AC में दे दिया है कि आप जो AC में यात्रा करिए, ठीक है। तो ऐसा चीज़ जो है आपके साथ या किसी के साथ जो है देखने को मिला हुआ। तो ऐसा होता क्यों है इसके बारे में हम जानते हैं सबसे पहले। तो मान के चलिए स्लीपर की मांग जो है ज़्यादा रहती है, क्योंकि सभी लोग जो है कम पैसे में जो है चाहते हैं कि उनको सीट मिल जाए और आराम से बैठकर और सोकर जो है अपनी यात्रा प्रारंभ करें या अपनी यात्रा पूरा कर लें, ये चाहते हैं वो लोग। तो क्या होता है कि इसकी मांग जो है बहुत ज़्यादा रहती है स्लीपर बोगी की, एस वन एस टू की जो मांग रहती है वो बहुत ज़्यादा रहती है, क्योंकि वो सस्ते में जो है उसका टिकट रहता है और सस्ते में जो है उसकी सीट मिल जाती है, तो इसीलिए उसकी मांग ज़्यादा रहती है। तो यहाँ पे स्लीपर में जो है ज़्यादा भीड़ हो जाती है और AC में क्या होता है कि AC की सीटें जो है कुछ खाली रह जाती हैं। तो ऐसे सिचुएशन में रेलवे क्या करता है कि जो स्लीपर के बंदे हैं जिनकी टिकट जो है कन्फर्म हो गई रहती है या जिनकी नहीं भी होती है, ठीक है, जिनकी वेटिंग में रहे या जिसकी कन्फर्म हो चुकी है, तो उनको क्या करता है कि वो जो है AC में जंप कर देता है, मतलब कि AC में जो है उनको सीट दे देता है, ठीक है। तो ऐसा जो है देखने को आपको मिला होगा। तो ये इसीलिए होता है क्योंकि स्लीपर में ज़्यादा भीड़ रहती है, AC में जो है सीटें खाली रहती हैं, तो स्लीपर के बंदों को जो है या स्लीपर के यात्रियों को जो है वो AC में जो है AC में जो है सीट दे देता है, ठीक। तो ये तो आप समझ गए होंगे कि ऐसा होता कैसे क्यों है। अब हम जानते हैं कि ऐसा किया कैसे जाता है इसके बारे में। तो जब हम IRCTC पर टिकट बुक करते हैं तो यहाँ पे एक ऑटो अपग्रेड वाला ऑप्शन देखने को मिलता है। अब वो वाला ऑप्शन कैसे मिलेगा, तो चलिए जो है मैं प्लान माई जर्नी के ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पे स्टेशन पहले से ही सेलेक्ट है, इकतीस जनवरी सेलेक्ट कर लेते हैं, सर्च ट्रेन पे क्लिक करते हैं, स्लीपर पे चले जाते हैं और यहाँ पे जो है हम इकतीस जनवरी सेलेक्ट कर लेते हैं। फिर उसके बाद जो है यहाँ पे पैसेंजर डिटेल पे चले जाते हैं और I agree पे क्लिक कर देते हैं, ओके के बटन पे क्लिक कर देते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद जो है यहाँ पे आपसे नाम वाम पूछता है, मोबाइल नंबर अगर आपको चेंज करना है तो आप चेंज कर सकते हैं। तो हमको जो है जाना है यहाँ पे नीचे की तरफ थोड़ी सा आ जाना है। तो यहाँ पे जो है आप सभी को ये वाला ऑप्शन मिलता है, ऑटो अपग्रेड वाला जो ये ऑप्शन है, ठीक है, अदर प्रेफरेंस में ये वाला ऑप्शन देखने को मिलता है। तो अगर आप इस ऑप्शन पे करते हैं क्लिक, ठीक है, तो इसमें क्या होगा कि अगर आपकी टिकट कंफर्म हो गई है या आपकी टिकट जो है वेटिंग लिस्ट में है, ठीक, ये दोनों सिचुएशन में अगर AC में या कहीं पर भी जो है सीट खाली रहेगी तो आपको जो है वो वाली सीट दे देगा। ठीक है, तो यहाँ पे ऑटो अपग्रेड जो है यहाँ पे हो जाता है। तो ये वाला ऑप्शन है, इसको अगर आप राइट का निशान लग जाएगा यहाँ पे, तो ये जो है आपने सेलेक्ट कर लिया और इसको सेलेक्ट करने के बाद जो है जहाँ पे भी जो है आपकी सीट खाली रहेगी, हमेशा जो है अपग्रेड ही करता है। मतलब कि अगर आप स्लीपर में है तो आपको AC में दे देगा, अगर आप AC में है थर्ड AC में तो फर्स्ट AC में दे सकता है, सेकेंड AC में दे सकता है। तो ऐसे जो है सीट को अपग्रेड करते रहता है। ठीक है, तो ये वाला ऑप्शन था और इसका यूज़ करके जो है आप स्लीपर से जो है AC में जो है आपकी टिकट कंफर्म हो सकती है। चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं। अब ये ज़रूरी नहीं है कि हो ही जाएगा, ठीक है, होने के चांसेस जो है ज़्यादा रहते हैं। ठीक, तो दोस्तों इस वीडियो केवल इतनी थी। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो जो आप सभी को अच्छी लगी होगी। पसंद आए तो लाइक करिएगा, कुछ भी कहना हो तो कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। चैनल अच्छा लगे तो चैनल को जो है आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया दोस्तों, धन्यवाद, जय हिंद।